यदि आज के टाइम पर देखोगे कि पाकिस्तान का कंगाली से बहुत बुरा हाल हो चुका है और पाकिस्तान को भारत ने चखाया ऐसा मजा कि घर घर की ठोकरें खाता फिर रहा है पाकिस्तान, तो आप लोग सोचेंगे कि ऐसी क्या वजह थी। उससे पहले आप लोग सबसे पहले सुन लें कि अपने देश की यह हालत देख पाकिस्तान के एक मंत्री ने भारत से हेल्प मांगी, मदद मांगी है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए। तो सारी की सारी बातें हम इस पर करने वाले हैं, तो उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर देखने वाले हैं कि पाकिस्तान को ऐसा मतलब क्या जरूरत होगी कि वो भारत से माफी मांग रहा है, यानी कि वो उससे हेल्प मांग रहा है कि ऐसा क्या कर दिया। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक सार्क सम्मेलन होता है, ठीक है। तो सार्क सम्मेलन जिसमें आठ देश होते हैं दुनिया भर के, तो उसमें से क्या होने वाला है कि लास्ट जो इसकी मीटिंग हुई थी वो हुई थी 2016 में। उसके बाद ठीक है 2016 में इसकी लास्ट मीटिंग होने वाली थी, उन्नीसवां सम्मेलन होने वाला था, मगर वो हो नहीं पाया, जिसकी मेजबानी कौन कर रहा था, पाकिस्तान कर रहा था, और वो सम्मेलन अभी तक नहीं हो पाया है, जो कि जो लास्ट सम्मेलन था 2014 में इसका हुआ था। तो उसमें क्या है कि आने वाले फरवरी में एफ की एक मीटिंग होने वाली है, जिसमें हो सकता है कि या तो पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में बना रहे या फिर वो पहुंच जाएगा ब्लैक लिस्ट में। यदि पाकिस्तान किसी भी तरीके से ब्लैक लिस्ट में चला जाता है तो आने वाले टाइम में पाकिस्तान को मतलब इसकी जो इकोनॉमी बिल्कुल क्रैश होने वाली है, यानी कि इसके पास संसाधन, यानी कि ये ईरान से भी बदतर इसके हालात हो जाएंगे और इसकी जो इकोनॉमी है, इसकी जो करेंसी है वो डूब जाएगी। तो उससे बचने के लिए पाकिस्तान चाहता है कि एक सार्क सम्मेलन जो था वो हो जाए। तो मैं आपको सबसे पहले सार्क देशों के बारे में बता देना चाहता हूँ कि इसमें कौन कौन से देश आते हैं। तो इसमें आठ देश आते हैं। सबसे पहले अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान एंड श्रीलंका। इसमें ये आठ देश आते हैं। इसमें क्या हुआ कि जब इसकी मीटिंग होने वाली थी, किसकी मीटिंग होने वाली थी, सार्क सम्मेलन की जो लास्ट है वो लास्ट मीटिंग जो होने वाली थी 9 से 10 नवंबर 2016 को ये मीटिंग होने वाली थी। उन्नीसवां सार्क सम्मेलन होने वाला था। तो उसमें क्या हुआ था कि पाकिस्तान के कुछ टेररिस्ट ने जो जम्मू कश्मीर है उस पर अटैक कर दिया था, ठीक है, उसमें कुछ भीषण हुआ था। तो उसमें जब अटैक हुआ तो उसके बाद क्या हुआ कि भारत ने उसमें भाग लेने से मना कर दिया और साथ साथ आने वाले टाइम में इसने बांग्लादेश, मालदीव और श्रीलंका और अन्य देशों से भी इसमें भाग ना लेने का कहा और उन्होंने भी भाग लेने से मना कर दिया, जिसके बाद आज तक कोई भी सार्क सम्मेलन नहीं हो पाया है। तो पाकिस्तान चाहता है, ठीक है, लास्ट जो सम्मेलन था वो सितंबर ट्वेंटी सितंबर को होने वाला था यूएसए में, मगर वो भी नहीं हो पाया तालिबान की वजह से, क्योंकि पाकिस्तान कह रहा था कि तालिबान को उस पर पार्टिसिपेट करना चाहिए अफगानिस्तान की जगह। तो ऐसे हालात में पाकिस्तान चाहता है कि वो सार्क सम्मेलन कराए, मगर प्रॉब्लम यहां पर यह आती है कि जो भारत कहता है कि वो अपने जो टेररिस्ट काम हैं, जो उसके आतंकवादी चीज़ें हैं, उसको ख़त्म कर दे और वो भारत इसमें भाग ले लेगा, ठीक है। तो भारत की तरफ से ये है और साथ में ये भी है कि तालिब सबसे पहले इशू था कि तालिबान इसमें भाग नहीं लेगा, मगर भारत ने मान लिया चलो तालिबान ही भाग लेते हैं, मगर पाकिस्तान जो अपने काम है उसको अपने काम से अंजाम कर दे, अपने जो गलत काम है उसको रोक दे। तो आने वाले टाइम में देखते हैं कि भारत इसमें भाग लेता है फिर नहीं लेते हैं। तो जो एफ की जो लिस्ट है, जो मीटिंग होने वाली है, वर्चुअल मीटिंग होगी, तो उसमें डिसाइड किया जाएगा कि पाकिस्तान कौन से रैंक पर रहने वाला है, या वो ग्रे लिस्ट में जाएगा या फिर ब्लैक लिस्ट में जाएगा। और साथ साथ में यूएई और हो सकता है कि तुर्की के बारे में भी इसमें कुछ मीटिंग में आपको देखने के लिए मिल सकता है। और सबसे मेन चीज़ हम यहाँ पर बात करने वाले हैं आपसे, काफ़ी मोस्ट एंड इंपॉर्टेंट यहाँ पर आ जाता है कि भारत इसमें भाग लेगा या फिर नहीं लेगा। तो भारत की तरफ से सिर्फ अब यही है कि भारत इसमें जो भी कुछ है भारत पर डिपेंड करता है, क्योंकि ये जो देश है, आठ देश है, इसमें जो सबसे बड़ी इकोनॉमी है, सबसे बड़ी पावर है, वो भारत ही है और भारत पर ही भरोसा करते हैं। जैसे बांग्लादेश बिल्कुल भारत पर भरोसा करता है, नेपाल, भूटान, श्रीलंका सब इस टाइम में भारत पर ही डिपेंडेंट है। तो हो सकता है कि भारत इसमें भाग लेगा तो सभी लोग भाग लेंगे, वरना इसकी मीटिंग में कोई ज्वाइन भी नहीं करेगा। तो इसी वजह से भारत के सामने जो इसके शाह महमूद कुरैशी हैं, पाकिस्तान के जो मंत्री हैं, वो यहाँ पर गुहार लगा रहे हैं भारत से कि भारत इसमें पार्टिसिपेट करे, भारत इसमें भाग ले। तो देखने वाले हैं कि इसमें क्या होने वाले आगे। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें।